हे गाइज welcome back. और आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर थ्री। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो आज के क्वेश्चन में है कि आपको फाइव रेशनल नंबर निकालना है थ्री बाई फाइव और फोर बाई फाइव के बीच में। तो मैं यहाँ क्वेश्चन लिख देता हूँ। तो यहाँ है three by five and four by five, अरे यार डी तो उगा ही नहीं, फोर, अरे उग ही नहीं रहा, फोर बाई फाइव, ठीक है। तो थ्री बाई फाइव और फोर बाई फाइव के बीच में आपको कितने रेशनल नंबर निकालने हैं, टोटल फाइव। तो मैं जितने भी रेशनल नंबर मुझे निकालने हैं मैं उसे एन के बराबर मान लेता हूँ, यानी एन क्या है मेरा यहाँ पर फाइव। फाइव क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, नंबर ऑफ रेशनल नंबर जो कि मुझे निकालने हैं। बहुत बढ़िया बात है। देखो मैं एक यहाँ पर नया मेथड आपको बताता हूँ जिससे आप काफ़ी आसान हो जाएगा। ये तब लगाना जब डिनोमिनेटर सेम हो, और इस केस में है क्योंकि दोनों का डिनोमिनेटर फाइव है। अच्छा मैं यहाँ पर थोड़ा सा कलर चेंज कर लेता हूँ, मज़ा आएगा। कलर कलर कलर, पता नहीं कौन सा कलर कर लूँ, ब्लू कर लेता हूँ, ठीक है। थ्री बाई फाइव और फोर बाई फाइव, देखो इसको मैं ऐसे गुना कर देता हूँ, थ्री बाई फाइव गुना एन प्लस वन, और न्यूमरेटर के अलावा मैं डिनोमिनेटर में भी गुना करूँगा। देखो ऐसा इसलिए किया हूँ क्योंकि देखो ऊपर नीचे अगर सेम रहेगा तो कट जाएगा, और कट जाएगा तो वन आएगा, और वन से गुना करने का कोई मतलब नहीं बनता है। खैर चार बाई पाँच में आते हैं, फिर यहाँ भी एन प्लस वन और एन प्लस वन से ही गुना कर दो ऊपर और नीचे, ठीक है। अच्छा एन क्या है मेरा, यहाँ पाँच है, तो पाँच और एक छः, सिक्स थ्री जा एटीन हो जाएगा, क्या बात है। और नीचे भी है सिक्स, सिक्स फाइव जा थर्टी, फिर एंड यहाँ फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर और फाइव सिक्स जा थर्टी। तो अब आप गौर करो कि एटीन और ट्वेंटी फोर के बीच में टोटल कितने गैप हैं। आप अगर ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर है nineteen by thirty, twenty by thirty, twenty one by thirty, twenty two by thirty और एक लास्ट है ट्वेंटी थ्री बाई थर्टी। तो ये हैं पांच वो रेशनल नंबर जो आपको चाहिए थे, और इस मेथड से आपको एग्जैक्टली उतने ही मिलेंगे जितने आपको चाहिए थे। बशर्ते ध्यान रखिएगा कि डिनोमिनेटर सेम हो तभी आप ये नियम लगाइएगा, अगर नहीं होगा तो पहले सेम करना होगा एलसीएम लेकर, और वो भी हम किसी ना किसी क्वेश्चन में हम लोग ज़रूर डील करेंगे। तो होप कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो। मिलते हैं नए वीडियो में।